दोस्तों, वेलकम, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का RAS junction पर। मैं हूं Ghanshyam Sharma. Daily current affairs Rajasthan दिनांक 13 और 14 जनवरी की कक्षा में आज हम कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स पर चर्चा करेंगे। उससे पहले मकर संक्रांति की जो है आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ। तो दोस्तों, एक ऐसा विशेष, ये एक भौगोलिक परिवर्तन का दिन है जिस दिन आपका जो सूर्य है वो आपके मकर से जो है कर्क रेखा की ओर प्रवेश करता है, अर्थात जो दक्षिण हमारा अयनांत है उससे जो उत्तरी जो गोलार्ध है, दक्षिण गोलार्ध से उत्तरी गोलार्ध की ओर ये जाता है। और इसी दिन के बाद में जो है हमारे दिन बड़े होने लगते हैं और इसे भीष्म पितामह के लिए भी जाना जाता है, क्योंकि इसी दिन उन्होंने जो है अपने प्राण त्यागे थे, जिन्हें इच्छा मृत्यु का वरदान है, ऐसा किंवदंतियों में या जो हमारा जो हिंदू सनातन धर्म है उसमें बताया जाता है। तो दोस्तों, इसी दिन के साथ में एक बदलाव हम भी कर रहे हैं। 10% की छूट आप सभी को 14 से 16 जनवरी 2021 तक के लिए है, जितने भी हमारे कोर्सेज हैं RAS junction एप्लीकेशन पर, उन पर। तो आज ही आप ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से, या फिर हमारे portal online dot R S junction dot com पर जो कोर्सेज चल रहे हैं उनका लाभ उठा सकते हैं और आपकी ACF या RAS जैसे एग्जाम्स की जो तैयारी है उसको आगे बढ़ा सकते हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं। खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग। दोस्तों, इसका कार्य है ग्रामीण क्षेत्रों में छोटे-छोटे ग्रामीण उद्योगों को और खादी को बढ़ावा देने का, और इसी के द्वारा हाल ही में ग्रामीण क्षेत्र में ही उत्पन्न होने वाले जो गाय के गोबर हैं उससे भारत के पहले प्राकृतिक पेंट को लॉन्च किया है। तो गाय के गोबर का प्रयोग करके और प्राकृतिक पेंट को निर्माण करने का काम खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा किया गया है। श्री नितिन गडकरी ने मंगलवार को अपने आवास पर एक नए तरह के पेंट को लॉन्च किया। गाय के गोबर से निर्मित ये पेंट जो है गैर विषाक्त पेंट है, जो पर्यावरण के अनुकूल है, अर्थात इसमें किसी भी तरह के ऐसे रसायन का प्रयोग नहीं किया है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो, इसीलिए इसे खादी प्राकृतिक पेंट भी नाम दिया गया है। यह एंटी फंगल होने के साथ साथ एंटी बैक्टीरियल गुण भी रखता है, क्योंकि गाय का गोबर अपने आप में एक पूरा पैकेज है जो आपको बहुत सी बीमारियों से बचा सकता है। इसके डिस्टेम्पर केवल 120 रुपये प्रति लीटर और इमल्सन केवल 225 रुपये प्रति लीटर में उपलब्ध होंगे। इसे KVIC की एक इकाई के रूप में काम करने वाले कुमारप्पा राष्ट्रीय हस्तनिर्मित कागज संस्थान जयपुर ने विकसित किया है। तो दोस्तों, जयपुर का जो सांगानेर टाउन है, जो मेरा मूल निवास स्थान भी है, ठीक है, तो सांगानेर जो है वहीं पर राष्ट्रीय हस्तनिर्मित कागज संस्थान है कुमारप्पा के नाम से, और उसी ने जो है इसे विकसित किया है।
इस पेंट में शीशा, पारा, क्रोमियम, आर्सेनिक या कैडमियम जैसी कोई भारी धातु नहीं है और ये स्थानीय स्तर पर निर्माण को बढ़ावा देने और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के माध्यम से स्थायी स्थानीय रोजगार को सृजित करने में भी मदद करेगा। और ग्रामीण क्षेत्रों में इससे क्या होगा कि गाय का गोबर जो है उसकी खपत बढ़ेगी। इससे गायों की जो वर्तमान में दशा बिगड़ रखी है या फिर आप देखते हैं जिस तरह से गायों के झुंड के झुंड गाँव में घूमते रहते हैं, उन्हें भी लोग शायद अब जो है काम का समझते हुए अपने घरों में बांध पाएंगे और पर्यावरण को स्वच्छ करने और नालियों को अवरुद्ध होने की समस्याओं को रोकने में भी योगदान करेंगे। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। दो सेंटेंस है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 13 जनवरी 2016 को शुरू हुई और इसके अंतर्गत फसल नुकसान के बहत्तर घंटे में रिपोर्टिंग का प्रावधान है। सही कथन आपको चुनना है, दोनों ही कथन सही हैं। दोस्तों 13 जनवरी 2016 को इस योजना की शुरुआत की थी और हाल ही में इसने अपने पाँच वर्ष पूरे कर लिए हैं। तो शुरुआत से लेकर आज तक इसमें बहुत से बदलाव भी किए गए हैं और प्रयास किया गया है कि किसानों को ये फसल बीमा आसानी से उपलब्ध हो सके। इस योजना के तहत जो औसत बीमित राशि है, अर्थात जितनी राशि का बीमा फाइनली मिल सकता है, उसे चालीस हजार रुपये तक कर दिया गया है, जो पहले पंद्रह हजार रुपये तक होता था। इस योजना के अंतर्गत केंद्र और राज्य दोनों के द्वारा ही योगदान दिया जाता है और किसान को अपनी फसल के लिए खरीफ में केवल दो फीसदी, रबी में एक दशमलव पाँच फीसदी तथा वाणिज्यिक और बागवानी फसलों के लिए पाँच प्रतिशत प्रीमियम देना पड़ता है। योजना के अंतर्गत बहुत सी चीज़ें सम्मिलित है, जैसे कि P M F B Y portal एक बनाया गया है जहां से आप ऑनलाइन जो है डिटेल्स ले सकते हैं। फसल बीमा मोबाइल ऐप बनाई गई है जिसको भूमि रिकॉर्ड से जोड़ा गया है। फसल नुकसान का आकलन करने के लिए satellite imagery, remote sensing technology, drone, artificial intelligence और मशीन लर्निंग जैसी प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल भी किया गया है। इस योजना के अंतर्गत किसान को किसी भी तरह के नुकसान होने पर बहत्तर घंटों के भीतर टोल फ्री नंबर या फिर सीएससी केंद्र पर जो है रिपोर्टिंग करना संभव हो पाता है और इससे उन्हें उचित भुगतान भी मिल पाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। ऊर्जा संरक्षण एक महत्वपूर्ण मांग है समय की और इसी क्रम में ऊर्जा दक्षता ब्यूरो द्वारा हाल ही में वर्ष 2020 के राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार भी प्रदान किए गए और रेलवे को इस बार तेरह पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। तो भारतीय रेलवे को, चूंकि रेलवे लगातार प्रयास कर रहा है हर एक स्तर पर, चाहे वो अपने ट्रेन्स का विद्युतीकरण करने का कार्य हो, ठीक है, उसके अंतर्गत सिग्नल्स को सही करने का कार्य हो या फिर सोलर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ावा देने का कार्य हो, हर एक कार्य में जो है लगातार भारतीय रेलवे द्वारा काम किए गए हैं। तो पश्चिमी रेलवे को प्रथम पुरस्कार इसमें मिला है, जबकि पूर्वी रेलवे को द्वितीय पुरस्कार दिया गया है। उत्तर पूर्वी रेलवे और दक्षिण मध्य रेलवे को परिवहन श्रेणी में सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट दिया गया है और भवन श्रेणियों में जो बचत की है उसके लिए भावनगर और राजकोट के रेल मंडल के कार्यालय को पहला और दूसरा पुरस्कार मिला है। पूर्वोत्तर के मंडल रेल प्रबंधक के कार्यालय के विद्युत विभाग को इसमें सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट भी दिया गया और इसी तरह के बहुत से पुरस्कार यहाँ पर रेलवे ने जीते हैं।
राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव, एक इस विशेष महोत्सव जिसकी शुरुआत पिछले वर्ष की गई, उसमें किस आयु वर्ग के युवा सम्मिलित होते हैं? 18 से 25। तो दोस्तों चूंकि हम 12 से 16 जनवरी तक जो है आ, क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय युवा सप्ताह, ठीक है। तो राष्ट्रीय युवा सप्ताह इस दौरान मनाया जाता है। आ, हमारे जो स्वामी विवेकानंद हैं उनकी जयंती के दौरान हर वर्ष इस राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किया जाता है। और इसी क्रम में राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव एक जो है पार्लियामेंट्री अफेयर्स के अंदर युवाओं की भागीदारी को बढ़ाने के लिए इस बार जो है आयोजित किया गया। ये देखिए, इस साल 23 दिसंबर 2020 को शुरू किया गया था और पहले चरण में 2.5 लाख के करीब युवाओं ने भाग लिया। इसके बाद 1 से 5 जनवरी तक वर्चुअल माध्यम से राज्य युवा संसदों का अनुसरण किया गया। राज्यों में भी युवा संसद का आयोजन किया गया और इसका समापन 11 जनवरी 2021 को संसद के सेंट्रल हॉल में हुआ। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का उद्देश्य क्या है? 18 से 25 वर्ष के जो युवा हैं उनके विचारों को सुनना, क्योंकि यही वो युवा हैं जो आने वाले समय में मतदान करेंगे और सार्वजनिक सेवाओं में सम्मिलित भी होंगे। NYPF की अवधारणा प्रधानमंत्री ने दी थी 31 दिसंबर 2017 को अपनी मन की बात कार्यक्रम में, और उसी के बाद पहला महोत्सव 12 जनवरी से 27 फरवरी 2019 तक आयोजित किया गया था। इस वर्ष इसे बहुत पहले आयोजित कर लिया गया है। राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन हर वर्ष 12 से 16, देखो वहां संसद महोत्सव है, यहाँ पर युवा महोत्सव, तो अंतर समझना। ऊपर हमने राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव की बात की, यहाँ पर हम युवा महोत्सव की बात कर रहे हैं। ये फिक्स है, 12 से 16 जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती के रूप में इसे मनाया जाता है। तो इस बार इन दोनों का आयोजन एक साथ हुआ है। दोस्तों, उड़ान योजना के अंतर्गत हाल ही में तेजी से विकास करने वाले हवाई अड्डे के रूप में कलबुर्गी ने पहचान बनाई है। तो स्टार एयर जो है, टाटा एयरलाइंस ने स्टार एयर जो है, इसके साथ स्टार एयर ने आज से कर्नाटक के कलबुर्गी से आंध्र प्रदेश के तिरुपति के बीच दैनिक हवाई उड़ान सेवा शुरू की। देखो, कर्नाटक के कलबुर्गी और तिरुपति के बीच में पहले संपर्क था रेल और सड़क मार्ग से, समय लगता था 20 घंटे के करीब, और अब ये हो गया है 70 मिनट। तो जो RCS है, रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम, ठीक है, और क्षेत्रीय संपर्क योजना, जिसके 3 चरण हो चुके हैं, उस योजना के अंतर्गत जिसमें जो आपने देखा था हवाई चप्पल में हवाई जहाज का सफर वाली बात, तो उड़े देश का आम नागरिक उड़ान योजना शुरू की गई थी ताकि छोटे छोटे एयरपोर्ट्स को डेवलप करके कनेक्टिविटी बढ़ा सके। तो दो उद्देश्य इसके थे, पहला लोगों के लिए हवाई सफर सस्ता करना और दूसरे के अंतर्गत देश के अधिकांश क्षेत्र के जो हवाई सेवा के दायरे में एयरपोर्ट्स को लेकर आना या फिर क्षेत्रों को लेकर आना। अब तक 5 हेलीपोर्ट्स बनाए गए हैं, 2 वाटर एयरोड्रोम बनाए गए हैं और 53 हवाई अड्डे, और कुल 305 नए मार्गों पर उड़ान सेवा को शुरू किया गया है। उड़ान योजना के तहत कलबुर्गी को एक वर्ष पहले उद्घाटित किया गया था और एक ही साल में इसको विकसित भी कर दिया गया है। अब देखो, तिरुपति को ये जोड़ेगा और तिरुपति जो है वो आंध्र प्रदेश की आध्यात्मिक राजधानी है, क्योंकि तिरुपति बालाजी जो है, जिनको हम वेंकटेश्वर स्वामी भी जानते हैं, बहुत ही प्राचीन और पवित्र तीर्थ स्थान है जहाँ पर बड़ी मात्रा में श्रद्धालु जाते हैं। एक ही दिन में पचास हजार से एक लाख तक श्रद्धालु यहाँ पर आते हैं। इसके अलावा इस क्षेत्र में वेंकटेश्वर राष्ट्रीय पार्क, हिरन पार्क, झरना और बहुत सी चीज़ें सम्मिलित है। तिरुपति तिरुमाला हिल विश्व का दूसरा सबसे पुराना रॉक माउंटेन भी माना जाता है। तो यहाँ पर जो है तिरुपति और कलबुर्गी को जोड़ा गया है ताकि लोगों को आवाजाही में सुविधा हो सके। तो ये थे दोस्तों आज के करंट अफेयर्स जिस पर मैंने आप सभी से चर्चा की। तो बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स है जिनको आप जरूर याद करें और इनकी पीडीएफ भी आप ले सकते हैं। अभी हमारा ऑफर भी चल रहा है, तो मकर संक्रांति विशेष टेन परसेंट ऑफ हमारा चल रहा है चौदह से सोलह जनवरी दो हज़ार इक्कीस। आज, कल और परसों तीन दिन आप इसका लाभ उठा सकते हैं। संक्रांति टेन ये प्रोमो कोड है जिसका आप प्रयोग कर सकते हैं और अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।